ब्रह्मा जी का आपने दूसरा मंदिर विश्व में कहीं नहीं देखा होगा। ऐसा क्यों है तो वो हम आपको बताते हैं। और हमने ये किया गेट क्रॉस पुष्कर की ओर। कई सारे होटल्स स्टार्ट हो जाते हैं जिनके सभी के रूम अलग अलग प्राइस पर हैं। यहाँ पे आपको टी शर्ट 300 के अंदर आराम से मिल जाती है। क्या क्या हमें यहाँ पे पसंद आता है और यहाँ से हम क्या क्या परचेज़ करते हैं।
तिलक करने का है, तिलक कर देना।
ये लॉकेट्स मिल जाते हैं और लेडीज़ों के लिए कई सारी चूड़ियाँ वगैरह यहाँ पे आराम से मिल जाती है।
राम राम दोस्तों, welcome back to another vlogs. कैसे हैं आप सब? होप तो सब बढ़िया होंगे। जैसे कि आप सभी को पता है, मैं आया हुआ हूँ अजमेर, और अजमेर में मैं आया हुआ हूँ पुष्कर मेला, जो कि इंटरनेशनल मेला है, जो कि पूरे सालाना में है ना एक बार लगता है।
और हम पुष्कर मेला नाइट में आए हैं घूमने के लिए और नाइट का व्यू देखने के लिए, क्योंकि यहाँ पे है ना पुष्कर मेले के अंदर नाइट व्यू भी बहुत शानदार होता है। इसलिए हमने है ना दो व्लॉग बनाए, एक नाइट का एक डे का। तो इस व्लॉग को हमने पूरा नाइट में शूट किया है और नाइट का हम आपको व्यू दिखाएंगे। और हम करेंगे नाइट में पुष्कर मार्केट को एक्सप्लोर। नाइट में कैसी दिखाई देती है पुष्कर मार्केट और कैसे दिखते हैं यहाँ के शानदार नज़ारे। जैसे कि अभी देख सकते हैं आप, नाइट में हमें सामने दिखाई दिया है पहाड़ों पर चलता हुआ एक प्यारा सा सुंदर सा रिजॉर्ट। तो दोस्तों अब हम पहुंचने वाले हैं पुष्कर। जैसे कि सामने हमें दिखाई देता है लाइटों से सजा हुआ एक गेट, जो कि अपने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर और बहुत ही प्यारा नज़र आता है। यहाँ से हम अपनी फोर व्हीलर लेकर जा सकते हैं। और हमने ये किया गेट क्रॉस पुष्कर की ओर। जैसे कि मैं आपको अब दिखा चुका हूँ, यहाँ से हम चलते हैं पुष्कर के अंदर और यहाँ के देखते हैं हम कुछ बेहतरीन नज़ारे। पुष्कर मेले में लोग देश विदेश से भी आया करते हैं यहाँ के सुंदर नज़ारे देखने के लिए। जैसे कि मैं आप सभी को बता चुका हूँ, पुष्कर मेला साल में सिर्फ एक ही बार लगता है, वो भी दिवाली के बाद 15 से 17 दिन के लिए। वैसे तो है ना पुष्कर मेले के अच्छे और शानदार नज़ारे ग्यारस के बाद स्टार्ट होते हैं, वो भी 5 दिन के लिए। और अब हम देखते हैं पुष्कर को लाइटों से सजा हुआ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ के रोड कितने सुंदर और कितने प्यारे नज़र आ रहे हैं नाइट में लाइटों से सजे हुए। और बात करें हम यहाँ के होटलों की, तो आपको यहाँ पे होटल मिल जाते हैं, बट मेले के टाइम पर यहाँ पे होटलों के चार्जेस डबल हो जाते हैं, क्योंकि मेले के टाइम पर लोग देश विदेश से भी यहाँ आया करते हैं और मेले के लुत्फ़ उठाया करते हैं। और अब बात करें पुष्कर मेला कैसे आए। अगर आप बस ट्रेन से आना चाहते हैं तो इसका नियरेस्ट आपको रेलवे स्टेशन अजमेर पड़ता है। रेलवे स्टेशन से आप बस ले सकते हैं और बस की टिकट आपकी 20 से 25 रुपए की है। तो अब देख सकते हैं आप हमारे सामने कई सारे होटल्स स्टार्ट हो जाते हैं जिनके सभी के रूम अलग अलग प्राइस पर हैं। और बात करें मेले के अंदर घूमने की, तो आप फोर व्हीलर लेके मेले में नहीं जा सकते। यहाँ से आप टू व्हीलर परचेज़ कर सकते हैं या टू व्हीलर से आप खुद मेले में आके घूम सकते हैं। फोर व्हीलर को आपको पार्किंग में लगाना होगा। तो हमने लगा दिए गाड़ी को पार्किंग में और निकल चुके हैं पुष्कर झील की ओर मार्केट से होते हुए। जैसे कि आप मार्केट में देख सकते हैं कितने सुंदर सुंदर और प्यारे प्यारे यहाँ आपको कपड़े मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा फॉरेनर्स परचेज़ करना पसंद करते हैं। वैसे तो ये एक टूरिस्ट प्लेस है, यहाँ से जितने भी टूरिस्ट आते हैं मोस्टली कुछ ना कुछ यहाँ से ख़रीदना ज़रूर पसंद करते हैं। यहाँ पे आपको कपड़े अच्छे रीज़नेबल प्राइस पे मिल जाते हैं। बात करें जैसे कि यहाँ टी शर्ट है, यहाँ पे आपको टी शर्ट है 300 के अंदर आराम से मिल जाती है।
तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं पुष्कर झील की तरफ। हिंदू धर्म के लिए पुष्कर झील को बहुत पवित्र माना गया है। पुष्कर झील के सामने हमें नज़र आता है पुष्कर रेस्टोरेंट। जैसे कि आप हमारे सामने देख सकते हैं लाइटों से जगमगाता हुआ पुष्कर रेस्टोरेंट, जो कि अपने में बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ पे फॉरेनर्स आना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो दोस्तों बात करें यहाँ की कथा की, तो विश्व में इकलौता मंदिर ब्रह्मा जी का सिर्फ पुष्कर में है। ब्रह्मा जी का आपने दूसरा मंदिर विश्व में कहीं नहीं देखा होगा। ऐसा क्यों है तो वो हम आपको बताते हैं। पुराणों के अनुसार भगवान ब्रह्मा देव यज्ञ के लिए एक जगह ढूंढ रहे थे, तभी उनके हाथ से एक फूल पुष्कर में आ गिरा। उससे यहाँ पे एक सरोवर की स्थापना हुई। ब्रह्मा देव ने जब ये देखा तो उन्होंने यज्ञ करने का फैसला यहीं किया और यज्ञ करने के लिए उनकी पत्नी सावित्री का साथ होना ज़रूरी था, परंतु उनकी पत्नी इस समय यहाँ साथ में नहीं थी और यज्ञ करने का शुभ समय बीतता जा रहा था। तो ब्रह्मा देव ने उसी समय एक सुंदर सी लड़की को देखा और उससे विवाह करके और यज्ञ को संपूर्ण किया। जब कुछ समय बाद माता सावित्री देवी को ब्रह्मा देव के विवाह के बारे में पता चला तो माता सावित्री देवी ने क्रोध में आके ब्रह्मा देव को श्राप दे दिया और कहा कि हे ब्रह्मा देव, आपकी पूजा पुष्कर को छोड़ के विश्व में कहीं नहीं होगी। तब से विश्व में ब्रह्मा देव की पूजा सिर्फ पुष्कर में होती है और कहीं नहीं। तो बात करें अब पुष्कर झील की, तो पुष्कर झील पे 52 घाट हैं और 500 से अधिक मंदिर है। और पुष्कर झील के चारों तरफ पुष्कर मार्केट है जो कि हम एक्सप्लोर करने वाले हैं। और उससे पहले हमने झील के पास में कुछ सिनेमैटिक वीडियोस और फ़ोटो शूट करवाया। आप भी आइए तो आप भी यहाँ पे फ़ोटो वीडियो शूट ज़रूर करवाएं। नाइट का व्यू कुछ इस तरह है और हमारे नेक्स्ट व्लॉग में हम आपको डे का व्यू भी दिखाएंगे। तो दोस्तों अब हम लौट चुके हैं वापस मार्केट की ओर। अब मैं आपको मार्केट एक्सप्लोर करवाता हूँ। मार्केट नाइट में कितनी बढ़िया और कितनी सुंदर नज़र आती है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको हैंड मेकिंग दिखता है सारा का सारा, जितना भी आर्ट है यहाँ पे हैंड मेकिंग आर्ट है। और अब हम नाइट में प्रीति और मैं चल रहे हैं मार्केट के अंदर और देख रहे हैं यहाँ पे हमारे लिए क्या क्या चीज़ है जो हम यहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। और हमें सबसे पहले नज़र आता है यहाँ पे राधे जी रेस्टोरेंट, जहाँ पे आप देख सकते हैं खाने पीने के लिए सब कुछ अवेलेबल है। मार्केट में आपको सब कुछ मिल जाता है। और अभी हम पहुँचे हैं वरा घाट के पास में। जैसे कि आप देख सकते हैं ये वरा घाट का गेट है, जो कि विष्णु भगवान के तीसरे अवतार थे वरा। ऐसे यहाँ पे टोटल 52 घाट हैं जो कि हिंदू धर्म के लिए बहुत पवित्र माने जाते हैं। तो दोस्तों अभी समय हो रहा है रात को 10:40 का और धीरे धीरे मार्केट क्लोज होती जा रही है। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर 11, 11:30, 12 बजे तक भी मार्केट ओपन रहती है। और हमें दिखाई देते हैं यहाँ पे सबसे ज़्यादा कपड़े जो कि राजस्थान कल्चर को आकर्षित करते हैं। और यहाँ पे आप टू व्हीलर को लेकर आ सकते हैं, बाइक स्कूटी मार्केट के अंदर आप पूरी तरह घूम सकते हैं। यहाँ पे फोर व्हीलर अलाउ नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रीति को कुछ की चेन्स पसंद आई है, वो हम देखते हैं यहाँ पर क्या क्या हमें यहाँ पे पसंद आता है और यहाँ से हम क्या क्या परचेज़ करते हैं।
तिलक करने का है, तिलक करते हैं ना उससे, चोपड़ा चोपड़ा। हाँ अच्छा है।
तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं बद्री घाट। जैसे कि मैं आपको बाहर से दर्शन करवा देता हूँ बद्री घाट के, और इधर ही मिल जाती है आपको मार्केट भी, और कई सारी अभी शॉप्स बंद हो चुकी हैं, और साथ में यहाँ पे हमें मिल जाती है जल की सुविधा। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं कृष्णा कंगन स्टोर पर, जहाँ पे हमें कई सारी चैन्स मिल जाती है, लॉकेट्स मिल जाते हैं, और लेडीज़ों के लिए कई सारी चूड़ियाँ वगैरह यहाँ पे आराम से मिल जाती है, जो कि बहुत ही अच्छे रीज़नेबल प्राइस पर हैं। तो अब हम आ चुके हैं गऊ घाट के पास में। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने कई सारे घाट के रात को भी दर्शन करे हैं, और अभी हम हैं गऊ घाट के पास में। जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे सेवा हमेशा जारी रहती है, और सामने हमें मिल जाती है प्रसाद के लिए मिठाइयों की दुकान कई सारी, जहाँ से आप आराम से प्रसाद परचेज़ कर सकते हैं। मार्केट में घूमते घूमते मिले हमें थोड़ी देर में ये गोलगप्पे वाले भैया जी, जिनका नाम है राजस्थानी भेलपुरी वाले, और इनसे हमने थोड़े बहुत गोलगप्पे खाए जो कि बहुत ही बेहतरीन थे। अब हमने दर्शन करे हैं श्री सिद्धि विनायक गणेश जी के। जैसे कि आप देख सकते हैं गणेश जी कितने सुंदर नज़र आ रहे हैं, और साथ में यहाँ पे चूड़ियों की दुकान, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सुंदर सुंदर और प्यारी प्यारी चूड़ियाँ, और कुछ साथ में है यहाँ पे हारों की दुकान, चूड़ियों की दुकान, जहाँ पे प्रीति कुछ हार देख रही है जो कि उन्हें पसंद आ गए हैं। और अगर आप पुष्कर आने का प्लान कर रहे हैं तो यहाँ से मार्केट में आकर इस शॉप से ज़रूर आप परचेज़ करें। यहाँ पे आपको हर चीज़ मिलती है और अच्छे रीज़नेबल प्राइस में मिलती है। और अगर आप मेरे चैनल का नाम लेते हैं तो आपको और अच्छा डिस्काउंट मिल जाता है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कितने सुंदर और कितने प्यारे हैं ना आपको बोरले नज़र आते हैं, और जो कि बहुत ही अच्छे प्राइस में मिलते हैं। यहाँ पे कई सारे हार आपको दिखाए जाते हैं। और मार्केट में घूमते घूमते आपके पास कैश ख़त्म हो जाता है तो यहाँ पे एटीएम भी अवेलेबल है। जैसे कि मैं आपको दिखा चुका हूँ, कोटक का पीछे गया एटीएम, जहाँ से आप कैश निकाल सकते हैं, जहाँ पे कैश हमेशा अवेलेबल रहता है। और दोस्तों मार्केट के अंदर आपको ई रिक्शा भी मिल जाते हैं। अगर आपको मार्केट से बाहर जाना है तो आपको ई रिक्शा आराम से मिल जाएंगे। यहाँ से आप की चैन खरीद सकते हैं। और साथ के साथ अब आ चुके हैं हम ब्रह्मा जी के विश्व के इकलौते मंदिर। दोस्तों अभी समय हो गया है 11:25 और इस टाइम पे ब्रह्मा देव जी के मंदिर के कपाट बंद हो चुके हैं। तो दोस्तों हम सुबह ब्रह्मा देव जी के मंदिर के दर्शन करेंगे। और वैसे तो दोस्तों यहाँ पे फ़ोटो वीडियो बनाना अलाउ नहीं है, तो मंदिर के बाहर तक का ही वीडियो बना सकते हैं। दोस्तों मंदिर से थोड़ा सा आगे जाके मार्केट में मिलती है हमें राजस्थानी कपड़ों की दुकान। शॉप का नाम है श्री सालासर बालाजी हैंडीक्राफ्ट। यहाँ से हम कुछ शॉपिंग करेंगे। और बात की जाए यहाँ के रेट की, तो यहाँ पे फिक्स रेट है, यहाँ पे कोई बार्गेनिंग नहीं है। जैसे कि आपको सामने दिखाई देगा हर कपड़े के सामने उनका हैशटैग लगा हुआ है कि वो कितने तक का है। आप देख सकते हैं यहाँ पे राजस्थानी कितने कलरफुल स्टॉल है, जैसे कि आप देख सकते हैं राजस्थानी पैटर्न के अंदर। और यहाँ पे कुछ स्टॉल हमें पसंद आए हैं जो कि हमने यहाँ से परचेज़ किए हैं। और बाकी अभी हम अंदर जाके देखते हैं हमें और क्या क्या चीज़ यहाँ पे पसंद आ रहा है।
यहाँ पे बच्चों की फ़्रॉक मिल जाती है, जैसे कि आप देख सकते हैं 70 रुपये फिक्स रेट है, जो कि 1 से 1.5 साल तक के बच्चों की यहाँ पे फ़्रॉक, लहंगा, चुन्नी आराम से मिल जाती है। तो दोस्तों अब मैं शॉप आपको अंदर से दिखाता हूँ और दिखाता हूँ यहाँ पे हमें कैसी कैसी और कितनी बढ़िया बढ़िया ड्रेसेस, राजस्थानी ड्रेसेस हमें कैसे और कितने अच्छे रेट पे मिल जाती है। और हमें यहाँ पे सामने SBI का ATM भी मिल जाता है। तो वही बात दोस्तों, कैश ख़त्म हो जाए तो यहाँ पे ATM available है, आप यहाँ से कभी भी ATM से कैश निकाल सकते हैं। और दोस्तों अब हमने मार्केट के अंदर कुछ चप्पलें देखी हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे राजस्थानी चप्पलें जो कि अच्छे प्राइस में है। यहाँ से स्टार्टिंग होती है आपकी 150 रुपये से और उससे ऊपर आप जितनी अच्छी चप्पल देखना चाहेंगे उस हिसाब से यहाँ पे रेट हैं। और अगर यहाँ पे आकर अगर आप भी परचेज़ करना चाहते हैं और मेरे चैनल का नाम लेंगे तो आपको और भी अच्छा यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा। पर उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा और इस वीडियो को लाइक करना पड़ेगा। ये आप शॉप पे दिखाएंगे उसके बाद ही आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं अपने होटल जिसका नाम है Ramgarh Haveli resort. Swimming pool with restaurant available है यहाँ पर। और अब आ चुके हैं हम हवेली के अंदर, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ का नाइट का व्यू। और मेरे नेक्स्ट व्लॉग में आपको यहाँ के मॉर्निंग का व्यू दिखाऊंगा, जो कि एक अपने में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, बहुत ही अच्छा है। अभी मैं आपको नाइट व्यू दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे प्री वेडिंग वगैरह शूट होती है। हवेली के अंदर आपको स्विमिंग पूल भी अवेलेबल मिल जाता है। और वैसे तो मैं ना आपको नाइट व्यू दिखा रहा हूँ, हमारा जो नेक्स्ट व्लॉग आएगा उसके अंदर मैं आपको मॉर्निंग का व्यू दिखाऊंगा हवेली का, जो कि अपने में बहुत ही बेहतरीन है और अच्छे रीजनेबल प्राइस पर है। वैसे तो है ना पुष्कर मेला जब लगता है तो यहाँ के प्राइस बढ़ जाते हैं।
दोस्तों।
तो अभी हमने है ना पुष्कर मार्केट को नाइट में एक्सप्लोर किया है। अब हमारा नेक्स्ट व्लॉग आएगा उसके अंदर हम मॉर्निंग में है ना पुष्कर मार्केट को एक्सप्लोर करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अपने अब नेक्स्ट व्लॉग में।